Hello everyone, Kanoje sir here and welcomes you in Student Point Academy. Students, आज के इस वीडियो में हम आपकी बुक English Balbharti का last lesson, lesson number 38 The Magic Kettle पढ़ने वाले हैं। So students, I hope that ये लेसन आपको जरूर पसंद आएगा, क्योंकि ये बहुत ही बहुत ही मस्त, बहुत ही अच्छी कहानी है। और इस लेसन को पूरा एक्सप्लेन करने के साथ साथ इसी वीडियो में हम आपको इसी लेसन के क्वेश्चन आंसर्स भी बताएंगे। सो स्टूडेंट्स, इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। और बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल बटन आपको दिख रही दिखाई दे रही है वो उस पर क्लिक करके आपको ऑल नोटिफिकेशन के बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर देना है, ताकि हमारे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं <clears throat> chapter 38 The Magic Kettle. Okay, तो देखिए मैजिक, मैजिक यानी क्या होता है भाई? जादुई। ओके, मैजिक यानी होता है जादुई, और कैटल यानी होता है केटली। ये जो आपको दिखाई दे रही है ना, ओके, ये जो आपको दिखाई दे रही इसे कहते हैं कैटल या केटली। ओके, सो अ तानुकी, देखिए क्या कह रहे हैं, मतलब क्या बताया जा रहा है, a tanuki is a small furry dog like animal found in Japan. Japan में एक तरह का एनिमल पाया जाता है जिसका नाम है तानुकी। ये जो तानुकी एनिमल है ये छोटा होता है, फरी मतलब इसके शरीर पर बाल होते, बालों वाला होता है। ओके, कुत्ते के जैसा, डॉग लाइक, ओके, कुत्ते के जैसा दिखने वाला ये एनिमल होता है, फाउंड इन जापान। और ये जो तानुकी है ये जापान में पाया जाता है। There are many imaginary stories about these playful little animal. और ये जो तानुकी एनिमल है, ओके, ये तानुकी कैसा दिखाई देता है आपको दिखाते हैं। ओके, ये है, ये है, इस एनिमल का नाम है तानुकी। और ये जो तानुकी एनिमल है, ओके, इसके ऊपर कई तरह की इंजॉयबल स्टोरीज बनी हुई है, प्लेफुल स्टोरीज बनी हुई है, लोग इसके इस पर बनी हुई काफी सारे स्टोरी को एंजॉय करते हैं। It is believe in the story that tanuki can take the shape of anything और एनी एनिमल। तो इनकी कहानियों में कहा जाता है कि तानुकी जो एनिमल है ये एक ऐसा एनिमल है, ये किसी भी चीज का शेप यानी आकार ले सकता है, किसी भी चीज के आकार में ये खुद को बदल सकता है, या किसी भी एनिमल के आकार में ये खुद को बदल सकता है। जैसे मान लीजिए तानुकी कैट भी बन सकता है, डॉग भी बन सकता है, या फिर कोई चीज भी बन सकता है, कोई ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। Okay, here is a story about tanuki and peddler called Jimmu. और आज की जो ये लेसन है इसमें जो The Magic Kettle ये जो स्टोरी है, इस स्टोरी में हम तानुकी और एक पैडलर के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो तानुकी मतलब कौन है वो तो आपको समझ में आ गया। पैडलर मतलब होता है घूम घूम कर सामान बेचने वाला। तो एक ऐसा व्यक्ति जो गांव गांव गली गली घूम घूम कर अपना सामान बेचता है उसे कहते हैं पैडलर। और उस सामान बेचने वाले इंसान का नाम है जिम्मू।
ओके, तो ये कहानी है जिम्मू और तानुकी के बीच में। तो आइए शुरू करते हैं। सो, यहां से हमारी स्टोरी स्टार्ट होती है। Once in the country of Japan, तो जापान में एक बार क्या हुआ, there lived an old man. Japan में एक समय एक बूढ़ा आदमी रहता था। He lived in a beautiful house high up in the mountain. और वो जो आदमी था वो कहाँ रहता था, lived in a beautiful house, वो बहुत ही सुंदर घर में रहता था। उसका जो घर था high up in the mountain, मतलब माउंटेन मतलब पर्वत या पहाड़ में सबसे ऊंचाई पर इसका घर हुआ करता था। He was proud of his house with his with its white straw mats and pretty papered wall. और उसका जो घर था वो कैसा था, उसको अपने घर पर बहुत ही प्राउड था क्योंकि उसका घर बहुत सुंदर था। और उसके उसका जो घर था व्हाइट स्ट्रॉ मतलब सूखी घास या सूखी तनस से बना हुआ था। ओके, जिसमें मतलब सूखी तनस की चटाई उसके घर में बिछी हुई थी। एंड प्रीटी पेपर्ड वॉल, और बहुत ही सुंदर पेपर की दीवार बनी हुई थी। मतलब तनस की चटाई, मतलब उसका जो घर बना था कैसे बना था, तनस की चटाई और पेपर की दीवार से बना हुआ था। देखिए स्टोरी में कुछ भी हो सकता है। Okay, so in a warm weather he slide back the wall to let the smell of the trees and flowers come in. और जैसे ही वार्म, वार यानी वार्म यानी गर्म, वेदर यानी मौसम, तो जैसे ही गर्म मौसम आता था वो क्या करता था, अपनी पेपर से बनी हुई दीवार को स्लाइड बैक कर देता था, मतलब नीचे कर देता था, हटा देता था कुछ देर के लिए। ओके, एंड तो उसके बाद क्या होता था कि let the smell of tree and flowers come in, जिसके कारण उसके घर के अंदर पेड़ों की और फूलों की खुशबू अंदर आती थी। जी क्यों, इसलिए वो अपनी दीवार को हटा देता था। One day he was standing looking at the mountain opposite. एक बार वो पर्वत पे खड़े होकर अपोजिट डायरेक्शन में देख रहा था। When he heard a kind of rumbling noise in the room behind him. और तभी, ओके, व्हेन मतलब जब, कब भी होता है जब भी होता है, तो यहां पर जब की बात आई है मतलब तभी, तभी he heard a king of rumbling noise, okay, kind of rumbling noise. तभी उसे एक प्रकार की, काइंड मीन्स प्रकार, तभी उसे एक प्रकार की रम्बलिंग नॉइस मतलब गहरी आवाज सुनाई दी। ये किसी के कहराने की, चिल्लाने की या रोने की हो सकती है। So he turn around and saw a rusty old iron kettle in the corner. वह जैसे ही घुमा तो उसे उसके घर में एक कोने पर रस्टी मतलब जंग लगी हुई, आयरन मतलब लोहे की, कैटल मतलब केटली, तो जैसे ही वो पीछे मुड़कर उसने देखा अपने घर में तो कोने में एक जंग लगी हुई लोहे की केटली पड़ी हुई थी।
How the kettle got there the old man did not know, but he pick up it and look it over carefully. तो देखिए, how the kettle got there, उसने सोचा कि ये कैटल यहां पर आई कैसे, उसको ये पता नहीं था और वो सोचने लगा। The old man did not know, जो बूढ़ा आदमी था वो ये भी नहीं जानता था कि ये कैटल यहां पर आई कैसे। But he pick up it and look it over carefully, तो उसने उस कैटल को उठाया और ध्यान से देखने लगा। फिर कहता है that piece of luck he said smiling of himself. उसने देखा कि वाह कितनी सुंदर ये कैटल है, ये जंग लगी हुई नहीं है, बहुत सुंदर है। और वो खुद ही खुद में स्माइल करने लगा। My old kettle was getting worn out, मेरी जो पुरानी कैटल है वो अब खराब हो चुकी है, वोर्न आउट हो चुकी है। And this looks like a good kettle, और ये जो केटली है, ओके, ये जो केटली है वो बड़ी ही सुंदर दिखाई दे रही है। देखिए ये है वो केटली जिस केटली की यहाँ पर बात हो रही है। ओके, then फिर वो क्या करता है देखिए, he filled new kettle with water and put it on the fire. तो जैसे उसे न्यू कैटल दिखी, उसने न्यू कैटल को क्या किया, उसमें अंदर पानी भर दिया। Okay, he filled new kettle with water, new kettle को उसने पानी से भर दिया and put it on the fire, और उसे आग के ऊपर रख दिया। As soon as the water in the kettle began to get warm, जैसे जैसे कैटल के अंदर का, केटली के अंदर का पानी वार्म होने लगा, गर्म होने लगा, अ स्ट्रेंज थिंग हैपन, एक अजीब सी चीज होने लगी। अब वो क्या अजीब सी चीज क्या है देखते हैं। The man thought he must be dreaming, उसको लगा कि अरे वो अचानक से सपना देख रहा है, मतलब कैटल में, कैटल के साथ कुछ अजीब सा होने लगा। और जब कुछ अजीब सा होने लगा तो उसको खुद की आंखों पर विश्वास नहीं हो रहा था कि एक कैटल के साथ ऐसा कैसे हो सकता है। तो उसे लगा कि मैं सपना देख रहा हूं। So the handle of kettle slowly change its shape and become a head. तो ये जो हैंडल है, ओके, कैटल का जो हैंडल है, कैटल का हैंडल धीरे धीरे चेंज होने लगा और वो हेड बनने लगा, सिर बनने लगा। Okay, the spout grew into a tail, जो स्पाउट होता है, okay, the spout grew into a tail, spout मतलब होता है केटली का मुंह, तो जो केटली का मुंह है वो पूंछ बनने लगी। Out of the body of kettle, और वो जो पूंछ है वो शरीर के बाहर ऐसे आने लगी। स्प्रैंग फोर पॉज, ओके, उसके बाद उसके जो पैर है वो ऐसे बाहर आए, उछल के बाहर आए। In a few minute the man was watching not a cattle but a tanuki. तब उस आदमी को समझ में आया कि ये जो उसे कैटल मिली है ये कोई कैटल नहीं है, ये तो एक एनिमल है जिसे तानुकी कहते हैं, जो बड़ा ही फेमस होता है खुद के आकार को बदलने के लिए। So the tanuki jump off the fire and bounded about the room like a kitten. अब क्या हुआ कि जो तानुकी था वो आग से कूद गया, एंड बाउंडेड, बाउंडेड मतलब यहां से वहां उछल कूद करना, and bounded about the room like a kitchen, kitten, okay, kitten मतलब बिल्ली के बच्चे। So the tanuki jump off, tanuki ने जंप ऑफ किया, जंप ऑफ द फायर मतलब फायर से वो बाहर कूदा, एंड बाउंडेड अबाउट, और क्या करने लगा, यहां से वहां वो उछल कूद करने लगा एक रूम में, लाइक अ किटन मतलब बिल्ली के बच्चे की तरह। बिल्ली का बच्चा कैसे इधर उधर कूदते रहता है, ओके, वैसे वो रूम के अंदर उछल कूद करने लगा क्योंकि वो अंदर से गर्म हो चुका था, क्योंकि उसे फायर के ऊपर रख दिया गया था। It ran up the pretty paper wall and even across the ceiling, और वो जो प्रीटी मतलब सुंदर सी, पेपर मतलब कागज की, वॉल मतलब दीवार, तो वो कागज की बनी हुई सुंदर दीवार के ऊपर कूदने लगा, इधर उधर भागने लगा, सीलिंग मतलब छत के ऊपर भी चढ़कर वो कूदने लगा। The old man could not catch it, और वो जो बूढ़ा आदमी था वो उसे पकड़ भी नहीं पा रहा था। He called his neighbour for help, और फिर उसने अपने नेबर को मतलब अपने पड़ोसी को बुलाया, अपने घर के बाजू में रहने वाले व्यक्ति को बुलाया मदद के लिए। Somehow they caught the tanuki and shut it up in the wooden chest. और जैसे तैसे उन्होंने बड़ी मुश्किल से तानुकी को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद उसे वुडन चेस्ट मतलब वुडन यानी लकड़ी, चेस्ट यानी बॉक्स, तो लकड़ी के बॉक्स में उसे रख दिया। Running after the tanuki had made the both very tired. अब तानुकी को पकड़ने के चक्कर में वो जो दोनों थे, बोथ मतलब दोनों, टायर्ड मतलब थक जाना, तो वो जो दोनों थे वो पूरी तरह से थके हुए थे, वो मैन और उसका पड़ोसी। They sat down on the mat to rest, और फिर वो चटाई पर बैठ गए रेस्ट करने के लिए। ओके, उसके बाद फिर देखो क्या होता है। What shall I do with this naughty animal, फिर वो अपने पड़ोसी के साथ क्या करने लगा, डिस्कस करने लगा। वो कहने लगा कि मैं, या फिर वो मन में सोचने लगा कि मैं इस एनिमल के साथ क्या करूंगा। I don't want to keep in the house said the old man. Old man ने कहा कि मैं ऐसे एनिमल को, ऐसे जानवर को अपने साथ नहीं रख सकता, ये बहुत ही उछल कूद करता है, उदम मचाता है, घर की चीजों को तोड़ फोड़ करता है। So why don't you sell it off to Jim. तो उसका जो नेबरर था, ओके, नेबरर था, वो कहता है कि तुम इसे जिम्मू को क्यों नहीं बेच तक, बेच सक, बेच देते। जिम्मू मतलब कौन, पेडलर।
पेडलर मतलब जो सामान घूम घूम कर जो सामान बेचता है वो, उसका नाम है जिमू। तो उसके नेबरर ने उस आदमी को सजेस्ट किया कि तुम इसे जिमू को क्यों नहीं बेच देते। तो वो कहता है दैट्स गुड आइडिया, ये आइडिया तो बहुत अच्छा है। सेड द ओल्ड मैन, उस ओल्ड मैन ने कहा ये आइडिया तो बहुत अच्छा है। So they sent for Jimmu when he came. तो फिर उसने मैसेज भेज दिया जिम्मू को कि जिम्मू तुम आओ, मेरे पास कोई चीज है तुम्हारे लिए। तो जैसे ही जिम्मू आया, the old man went to the chest and filled the lid very very carefully. और जैसे ही वो आदमी मतलब जिम्मू उसके घर में आया, वो गया, उसने उस चेस्ट को मतलब बॉक्स को उठाया, वुडन बॉक्स को उठाया और बड़े ही धीरे से उसने उसको ओपन किया। But there was no tanuki, पर वहां पर कोई तानुकी नहीं, नहीं था inside. Only the old rusty kettle, और उसमें जंग लगी हुई खराब कैटल रखी हुई थी। फिर क्या कहता है वो, the old man had found he did not know want to keep the kettle. अब देखिए, अब वो कैटल मतलब वहां पर अब कोई ये तो थी नहीं, मतलब तानुकी तो था नहीं, वहां पर क्या था, जंग लगी हुई कैटल थी। तो ओल्ड मैन कहता है, ओल्ड मैन को वहां पर जंग लगी हुई कैटल दिखाई दी। He did not know want to keep the kettle. अब उसे वो जंग लगी हुई कैटल तो चाहिए नहीं थी, और वो ये सोच में पड़ गया कि तानुकी यहाँ से गया कहाँ, गया गया कहाँ। और उसने देखा कि अब यहाँ पर जंग लगी हुई खराब सी केटली पड़ी हुई है। He give it away to Jimmu without taking any money. तो जिम्मू से बिना कुछ पैसे लिए उसने वो जिम्मू को उस कैटल को दे दिया कि ये ले रख ले भाई, ये जंग लगी हुई कैटल है, इसका मैं क्या करूंगा। So Jimmu put the kettle in his cloth bag and started off home. और जिम्मू ने क्या किया, अपने कपड़े के बैग में उस कैटल को, उस केटली को रखा और वो अपने घर की ओर बढ़ने लगा। He felt that his bag was getting heavier and heavier on the way. तो जैसे जैसे रास्ते से जा रहा था उसे ऐसा लग रहा था कि उसका जो बैग है वो और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा भारी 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 होता जा रहा है। ओके, पर उसने इस बात की तरफ ध्यान नहीं दिया। क्यों ध्यान नहीं दिया? क्योंकि जब हम थक जाते हैं तो हल्की चीज भी हमें भारी लगती है, तो उसे ऐसा ही लग रहा था। But he did not put it down, उसने उसे नीचे नहीं रखा। ऑन रीचिंग होम, जैसे ही वो घर पहुंचा, Jimmu put the bag away carefully in the corner, और जिमू ने उस बैग को केयरफुली कॉर्नर में, सावधानी से कॉर्नर में कहीं रख दिया। फिर देखिए उसके बाद क्या होता है। At night when Jimmu was fast sleep he heard a sudden noise and woke up. जैसे ही जिमू गहरी नींद में सो रहा था, ही हियर्ड, ही मतलब उसने, हियर्ड मतलब सुनना, उसने सुना अ सडन नॉइस, अचानक एक आवाज उसने सुना और वो वोकअप हो गया, मतलब जाग गया, नींद से जागना, वोकअप यानी। He could not see anything but he thought he heard some noise in the corner. तो उसने जब देखा, उसकी जब नींद खुली, वो जब वोकअप हुआ, उसने देखा तो वहां पर उसे कुछ नहीं दिखाई दे रहा था, पर उसने कुछ आवाज तो सुनी जरूर थी। When he light the lamp, जैसे ही उसने लैंप को जलाया, he saw that the cattle had turned into a tanuki once again. और उसने देखा कि जो कैटल है वो अब तानुकी बन चुकी है। It was running around chasing its own tail. और अब वो क्या कर रहा था, वो जो तानुकी, वो खुद का ही पीछा कर रहा था और खुद की ही पूंछ को पकड़ने के लिए गोल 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 घूम रहा था। आपने कई कुत्ते और बिल्ली को देखा होगा कि वो अपनी ही पूंछ को पकड़ने के लिए खुद ही ऐसे गोल गोल घूमते रहते हैं, तो वैसे ही वो गोल गोल घूमने लगा। It ran here and there and jump and turn somersault. फिर वो क्या करने लगा तानुकी, इधर से उधर, he can he run, it run मतलब वो दौड़ने लगा, हियर एंड देयर, इधर से उधर दौड़ने लगा, जंप करने लगा, ओके, एंड समरसॉल्ट, समरसॉल्ट मतलब होता है कि कलाबाजियां करना, तो अलग अलग वो कलाबाजी करने लगा, ओके, इधर से उधर कूदने लगा। Jimmu sat watching the tanuki for long time, और जिम्मू उस तानुकी को देखते ही रहा, देखते रहा, तानुकी अपनी मस्ती करते ही रह, कर ही रहा था और जिम्मू उसे देख रहा था। देन ही फेल अस्लीप, और उसके बाद जिम्मू को बहुत नींद आ रही थी और वो सो गया। When he got up in the morning, जब वो मॉर्निंग में उठा, he saw that Tanuki had not run away, Tanuki घर से बाहर नहीं भागा है, अभी भी तानुकी वहीं पर है। The old cattle was still there laying in corner, he pick up it lovingly. और वो जो ओल्ड कैटल है, ओके, पुरानी कैटल, वो अभी भी वहीं पर है और उसने उसे प्यार से उठाया। फिर क्या कहता है, do you wish to stay with me tanuki. तो वो तानुकी से कहता है कि तानुकी क्या तुम मेरे साथ रहना चाहते हो? उसने तानुकी से पूछा, क्योंकि तानुकी रात भर भागा नहीं उस घर से। So to his surprise the tanuki answer in a human voice, और तभी अचानक तानुकी ने इंसान की आवाज में कहा कि I will stay with you and make you very rich, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहता हूं और तुम्हें बहुत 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 अमीर बनाना चाहता हूं। You can show me around, people will give a lot of money to see a cattle turn into tanuki and dance. तो तुम मुझे क्या करो, तुम मुझे गांव-गांव लेके जाओ, घुमाओ, लोगों को दिखाओ। मतलब वो तानुकी कहने लगा कि जब तुम मुझे गांव-गांव लेके जाओगे, लोगों को दिखाओगे और लोग देखेंगे कि एक कैटली कैसे एक जानवर में तानुकी में बदल रही है और तानुकी कैसे कैटली में बदल रहा है, ये देखकर लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे, ओके, लोग सरप्राइज होंगे और फिर वो खुश होकर तुम्हें पैसे देंगे और ऐसा खेल दिखा दिखाकर हम बहुत अमीर, तुम बहुत अमीर बन जाओगे। So that what they did, तो अब वो क्या करेंगे, ओके, सो Jimmu set up booth with a platform, he put the cattle on the platform. So Jimmu set up booth, Jimmu ने एक बूथ लगाया। ओके, बूथ मतलब होता है तंबू या फिर चौराहे पर या बाजार में लगाया गया एक तंबू। ओके, तो मान लीजिए बाजार में अपनी उसने एक तंबू लगाकर एक दुकान लगा दिया। तो जिम्मू ने सेटअप किया एक बूथ का, ओके, एक प्लेटफॉर्म का। He put the cattle on the platform, और उसने उस कैटल को प्लेटफॉर्म में रख दिया। एट his command, जैसे ही वो बोलता, the cattle turn into tanuki. तो जैसे ही वो कमांड करता तो जो कैटल है, मतलब जो कैटली है, वो तानुकी एनिमल में बदल जाती, मतलब कैटल जो है तानुकी बन जाती। मतलब यहाँ पर देखो मदारी वाला खेल चल रहा है। ओके, तो उसने कहा, उसने कमांड किया, कैटली तानुकी में बदल गई। फिर वो कमांड करेगा, तानुकी वापस कैटली में बदल जाएगी। So at Jimmu's command the little furry animal would then walk, run, jump, leap, turn, somersault और डांस। और जैसे ही वो कमांड करता तो उसकी कमांड पर वो जो तानुकी है वो चलता, रन मतलब भागता, जंप मतलब कूदता, लीप मतलब उछलता। ओके, लीप मतलब उछल उछल के आगे बढ़ना। तो वो उसकी कमांड पर चलता, दौड़ता, जंप करता, उछल उछल कर चलता, कलाबाजियां, समरसॉल्ट मतलब कलाबाजियां करता और डांस भी करके दिखाता। People love to see the cattle change into a playful little animal that could do all this. और ये देखकर पीपल बड़े ही खुश हो गए कि एक कैटल एक एनिमल में बदल रहा है और वो एनिमल बड़ा अच्छा डांस भी कर रहा है। So they paid Jimmu well to see the show. और ये शो दिखाने के लिए लोग जिम्मू को बहुत सारा पैसा देने लगे। Big crowd of people come to watch the show. और काफी सारी भीड़ जमा होने लगी इस शो को देखने के लिए। And the dear little Tanuki never disappoint them. और जो प्यारा सा छोटा सा जो तानुकी था वो लोगों को डिसअपॉइंट नहीं करता था, मतलब कि निराश नहीं करता था, वो लोगों को खुश करता था अपनी कलाबाजियां दिखाकर। Merrily it dance many days, और खुशी से वो कई दिनों तक डांस करने लगा। The show the shadow dance, किस तरह के डांस करने लगा? शैडो डांस करने लगा, फैन डांस करने लगा, अम्ब्रेला डांस करने लगा। It never tired of dance, और वो, वो डांस करते करते कभी थकता नहीं था, वो खुशी से लोगों के सामने डांस करता था। फिर क्या हुआ? Soon Jimmu had collected lots and lots of money. और जैसे ही जिम्मू ने रोज रोज शो दिखा दिखा कर बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे पैसे अर्न कर लिए। He had become a very rich man, और इस तरह से वो बहुत ही बड़ा आदमी बन गया। He said to Tanuki, dear Tanuki, you have made me very rich. तो वो कहता है, प्यारे तानुकी, तुमने मुझे मेरी मदद की और तुमने मुझे बहुत अमीर बना दिया। इस तरह से वो तानुकी से कहता है। तो वो तानुकी से कहता है, कि we can both live in comfort now. तो अब हम क्या करेंगे, अब हम अच्छी जिंदगी जिएंगे, कंफर्ट में रहेंगे, कंफर्टेबल जिंदगी जिएंगे, अब हम कोई काम नहीं करेंगे, मतलब आराम से रहेंगे, ऐसे भाग दौड़ वाले काम नहीं करेंगे। So you can stop the shows if you like, sorry we can stop the shows if you like. तो वो कहता है कि अगर तुम चाहो, मतलब कि वो जो पेडलर है, ओके, जिम्मू है, जिम्मू कहता है तानुकी से अगर तुम चाहो तो हम ये शो को अब बंद कर सकते हैं। So they decided to stop the show, और तब उन्होंने डिसाइड किया कि वो शो को स्टॉप करेगा। देखिए ये है तानुकी, और ये तानुकी देखिए किस तरह से डांस कर रहा है। ओके, ये देखिए अम्ब्रेला है तो अम्ब्रेला डांस, ओके, अलग अलग तरह के डांस कर रहा था। So but Jimmu did not forget the old man who gave him the magic kettle. तो जिम्मू है उसने उस बूढ़े आदमी को नहीं भूला, वो बूढ़ा आदमी जिसने उसे ये जादुई कैटली दी थी। So he gave some of the money to the old man, और इसलिए उसने अपने कमाए हुए पैसों में से कुछ पैसे उस बूढ़े आदमी को दे दिए जिसने पहली बार उसे वो कैटल दी थी। All of them live long and happy life, और सभी के सभी अच्छी और खुशी जिंद-, खुश भरी जिंदगी जीने लगे। Jimmu and the old man are now more are no more. अब देखिए ये कहानी बहुत पुरानी है, इसलिए जिम्मू और ओल्ड मैन अब तो है नहीं इस दुनिया में, but you may still come across the magic kettle laying in the corner somewhere in Japan. तो शायद अभी भी हो सकता है कि वो मैजिक कैटल जापान में कहीं ना कहीं किसी न किसी कॉर्नर में जरूर पड़ी होंगी। तो क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, चलेंगे क्या जापान में उस मैजिक कैटल को ढूंढने के लिए, है ना? अब आपकी इच्छा हुई होगी ये सुनकर, अगर वो जिम्मू नहीं है और जिम्मू का, जिम्मू को देने वाला जो कैटल था वो आदमी भी नहीं है, कोई नहीं बचा है, पर वो कैटल अभी भी जापान में कहीं ना कहीं जरूर रखी है। सो स्टूडेंट्स, ये छोटी सी स्टोरी थी और बहुत ही अच्छी स्टोरी थी, सिंपल सी स्टोरी थी। इस स्टोरी में एक तानुकी है, एक मैन है, एक उसका नेबरर है और पेडलर जिसका नाम है जिम्मू। तो किसी तरह से उस आदमी को ये कैटल मिल जाती है, वो जिम्मू को दे देता है। जिम्मू मदारी का खेल दिखाते हुए लोगों से पैसे कमाता है। और इस कहानी में एक बात बहुत अच्छी है कि जिम्मू ने उस आदमी को नहीं भूला जिसने उसे वो मैजिक कैटल दी थी, उस आदमी को नहीं भूला, उसने उसकी मदद की थी। तो स्टूडेंट्स, ये जो छोटी सी स्टोरी है हमें एक छोटी सी सीख क्या देती है, क्या सिखाती है हमें कि हमारी जिसने मदद किया है जिंदगी में कभी भी, चाहे छोटी सी मदद क्यों ना हो, हमें उस व्यक्ति को कभी भूलना नहीं चाहिए। ये स्टोरी हमें ये बात सिखाती है। So students, I hope that ये स्टोरी आपको जरूर पसंद आई होगी। अब छोटा सा इस, अ, क्वेश्चन आंसर सेशन बचा हुआ है, फटाफट उसे कंप्लीट कर लेते हैं। ओके, So students, let's move to the question answer session. Okay, तो क्वेश्चन आंसर्स के लिए हमने दूसरा पेज लिया हुआ है, उसमें बना कर रखे, वो आपको दिखाते हैं। वो आपको क्या करना है, क्वेश्चन आंसर्स के स्क्रीनशॉट कर लेने। तो थोड़ी देर के लिए कनौजी सर को यहाँ से करते गायब, ओके, ताकि आपको क्वेश्चन आंसर्स पूरे दिख सके। So now these are the question answer and just take the snapshot. Okay, look at here. Hmm. So question number one, question number one का A B C D E. Okay, take the snapshot और इसे आप अपनी नोटबुक में जरूर लिखिए। उसके बाद ये F वाला पोर्शन, ओके, इस, इस, इसका अलग से स्क्रीनशॉट कर लीजिए students. Okay, this F question, okay, ये वाला नहीं आया था। अब आते हैं question number two. Okay, and now students this is question number two, three and four. Okay, take this snapshot. Okay, answers के साथ लिखे हुए हैं, इसका स्क्रीनशॉट कर लीजिए और इसे आप अपने नोटबुक में जरूर लिखिए। So students, I hope that ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। लेसन समझ में आया या नहीं ये भी मुझे बताइए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल में अगर पहली बार हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ हमारे वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then, bye bye.